लोंगेस्ट कोकिंग मेराथोन में गिनीज बुक अफ वर्ड रिकॉर्ड बनाने वाली रीवा की लता टंडन ने अपने पती मोहिट टंडन के खिलाफ रवीवार रात रीवा के सिविल लाइन ठाने पहुँचकर एफ आई आर दर्च कर आई है लता का आरोप है कि मोहिट टंडन का किसी दूसरी महला के साथ अनैतिक संबंध है और इसी के चलते ही वहाँ उन्हें मानसिक और शारीरिक रूप से प्रताडित भी करते हैं मेडिया कर्मियों से बातचीत करते हुए लता टंडन ने बताया कि उनकी शादी 17 साल पहले 2005 में हुई थी और एक 15 साल का बेटा भी है लेकिन अब मोहित ने उनके साथ धोखा धड़ी की है लता के अनुसार चार माह पूर्व ही उन्हें किसी दूसरी महिला के साथ संबंध होने का पता चला जिसके बाद परिवार के माध्यम से कई बार मोहित को समझाने की कोशिश भी की गई लेकिन वह नहीं माना लता टंडन ने अपने पती मोहित पर आरोप लगाया है कि वह अवैध संबंधों के चलते बार बार उनसे तलाक लेने की भी बात कर रहा है जबकि वह तलाक नहीं देना चाहती वही मोहित ने अब उनके बेटे और उनके लिए खर्च देना भी बंद कर दिया है और लगातार वह मानसिक और शारेरिक रूप से प्रताडित कर रहा है आपको बता दें कि तकरीबन तीन साल पहले लॉंगिश्ट कुकिंग मेराथान में लगातार 72 गंटे से अधिक समय तक खाना बनाकर गिनीज बुक आफ वर्ल्ड रिकॉर्ड में नाम दर्च कराकर लता टंडन सुर्खियों में आई थी कई वर्षों से हो रही है पिछले चार महीने से पहले चार महीने पहले से इनके किसी एक्स्ट्रा मैरेडल अफैर एक लेडी के साथ इनके अफैर का मुझे पता चला उसके बाद समझाने की कोशिश की गई परिवार के जरीए सब लोगों ने मिलके समझाया इनको कुछ की हैं कई बार कही है कई बार समझाने की कोशिश की गई लेकिन आज इस बात की अती हो चकी है पढ़ि लिखी लेडी जूम है अगर मेरे साथ ही हो सकता है तो किसी के साथ भी हो सकता है आद मैं F.I.R कराने आई हैं कि यह नहीं होना चाहिए इसके पहले भी आप इंके साथ मैं 17 साल की मेरी शादी है 24 साल का मेरा रेलेशन है लेकिन एक औरत के आने के बाद अगर ये सब हो सकता है मेरे साथ किसी के साथ भी हो सकता है मेरी F.I.R हो गई है जी अपने पती मुहित टंडन के खिलाफ शिकायत लेके आई हूँ आज मैं उनके घर गई थी उन्होंनों मुझे बेज़ज़त करके बाहर निकाला है बहुत गंदे और अश्लील शब्दों का इस्तुमाल किया गया है